राइस्तान के परजा मंडलों की स्थापना वर्स सस्तापाकों पर्मु घटनाओं से सम्मन्दी जोगी महत्पून कुशिन बन सकते हैं आज हम इसी वीडियो में लेकिया हैं यदि आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में बेल आइकन जरूर दबाएं क्योंगे नोटिफिकेशन के जरी हमारी वीडियो मिलेंगी आपको सबसे पहले चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन करोली परजामंडल के स्थापना किस वर्स की गए थी तो राइट आंसर होगा उपसंडी सन 1938 में करोली परजामंडल इस्थापना हुई सन 1938 में संस्तापकते तिरलोक चंदर माथूर चिरंजे लाल सर्मा वे कुवर मदन सिंग कुवर मदन सिंग ने करोली किसान अंदोलंकार निर्थित्यों क्या था जो सन 1927 में हुआ एक अन्य परजामंडल है किस अंगड परजामंडल इस्थापना हुई सन 1949 में कांती लाल चोथानी वे जमाल साग के सैयोग से कुवर लाल लिगम ने किस परजामंडल की स्थापना की थी तो राइट आंसर होगा उप्शन डी कुसलगड परजामंडल जिसकी स्थापना अप्रेल 1942 में बहुर लाल लिगम की अध्योख्षता में की गई और गठं किया था कनिया लाल सेटिया ने एक अन्य परजामंडल है जालावाड परजामंडल इस्थापना हुई 25 नॉंबर 1946 को संस्तापक थे मांगिलाल भहुए और सदिस्य थे मगबूल आलाम जालावाड में राजा हरिश्चंद की नित्यत्यों में उत्तर दाइस आसन की इस्थापना की गई थी मिठाल आल व्यास ने किस परजामंडल के इस्थापना जूद्भूर में की तो राइट आंसर होगा उपसन सीज जैसल मेर परजामंडल इस्थापना हुई 15 दिसंबर 1945 को संस्तापक थे मिठाल आल व्यास अमरत लाल पाठक चुन्नी लाल परभाकर वे ठककर बापा जिसकी स्थापना जूद्भूर में की गए थी जेसल मेर राजय परजापरिस्थ के स्थापना 1949 में की गए थी सिरोही परजामंडल जिसकी स्थापना 1949 में बोम्मय में की Withretforan में वंबाई में सिरोई परसेमदल की स्थापना सrüन 1949 में की गई नेक्स्ट को recognize dal aż Lulu रायस्थान में सुरव परतम उत्तरदाई सासन की स्थापना किस रियासत में हुई immortal कोश्षान तो राइटा अंसर वह उपसेडी सहपूरा में सहापूरा रायस्तान में स्वर्व पर्थम उत्तरदाई सासन की स्थापना सहापूरा रियासत में की गई थी राजा ते सुदर्संदेव और प्रधानमंत्री बनाय गया था गोकुललाल असावा को बात करते हैं सहापुरा परजामंडल की इस्तापना हुई सन 1938 में संस्तापक्ते रमेश चंद्र ओजा, लादूराम व्यास, आबे सिंग धांगी, मानिकिलाल वर्मा के सैयोग से गटन हुआ सहापुरा परजामंडल का वेभो नमक समाचार पत्र का संबंद किस परजामंडल से है तो राइट आंजर वोगा उप्शन भी भरतपूर परजामंडल से बात करते हैं भरतपूर परजामंडल की इस्तापना हुई 1938 में संस्तापक्ते जुगल किसोर चत्रविदी जिसे रैस्तान का नहरू भी कहा जाता हे गोपीलाल यादव अध्यक्ष्ष्ष बनाए गये थे भरतपूर परजामंडल के मास्टर आदित्यनेंध्र और किसनलाल जोसी इस्तापना भरतपूर परजामंडल की रेवाडी में की गए थी 1949 में भरतपूर परजा मंडल का नाम बदल कर भरतपूर परजा परिशद किया गया था बात करते हैं अलुहर परजा मंडल की अलुहर परजा मंडल के स्तापना 1938 में की थी हरी नरायन सर्मा द्वारा अध्यक्ष बनाया गया था भावानी संकर सर्मा राइस्तान का ऐसा बर्जामंडल है अलुहर जिस ने भारत छोड़ो आंदोलों में भागी नहीं लिया था Q6. डूंगरपूर पर्जामंडल की इस्ताबना किस वर्स की गई थी? तो राइट आंसर होगा उप्शन B सन 1944 में बात करते हैं डूंगरपूर पर्जामंडल की इस्ताबना हुई 1944 में सस्तापक थे भोगिलाल पांडिया जिसे वांगड का गांदी कहा जाता है और एक अन्य सदैसे थे गोरी संकर उपादिया गोरी संकर उपादिया ने सेवक नामक समचार पत्त्र को पर कासित किया था राश्तापाल गटना पूनावाला कांड इत्यादी का संबन डूंगरपूर पर्जामंडल से है जिसके संबन में हमने विश्तार पूर्वक वीडियो यूट्यूब पर अपलोड की गई है बास्वाडा पर्जामंडल इस्तापना हुई 1943 में संस्तापक्ते भुपंदर नाथ तिर्वेदी मनी संकर नागर वे धूल जी भाई भाई भावसर यह पर्मुक संस्तापकते 22 परजामनल के संगराम नमक समाचारपत्र बोमबे से परकासित कराया था वुपेंदर नाथ पिरवेदी द्वारा यह 22 परजामनल से समबंधित है Q7. तसीमो कांड का समबंध किस परजामनल से है? तो राइट आंसर होगा उप्चन B धोलपूर परजामंडल से धोलपूर परजामंडल इस्तापना हुई 1936 में संस्तापक थे ज्वाला परशाज जिग्यासू और कृष्ण दत्र पालिवाल प्रेणा थी स्वामी देयनन सरसोती की प्रेणा से धोलपूर परजामंडल की स्थापना 1936 में की गई 11 अप्रेल 1947 को परजामंडल की एक सबा पर पुलिस द्वारा फाइरिंग की गई जिसमें छत्तर सिंग वे पंचम सिंग नामक दो सदे से सहीध हो गए थे जिसे तसीमो कांड के नाम से जाना जाता है यानी तसीमो घटना के नाम से जाना जाता है क्वेशन नमबर आट कोटा परजामंडल की स्थापना किस वर्स की गई थी इंपोर्टेंट क्वेशन है तो रैट आंसर होगा उफसन सी सन 1949 में बात करते हैं हाडोती वे कोटा वे बुनी परजामंडलों की सबसे पहले बात करते हैं हाडोती परजामंडल की स्थापना हुई 1934 में पंडित नियनू राम सर्मा के अध्यक्षता में परजा मंडल ने बेगार विरोधी आंदोलन चलाया यानि हाडोती परजा मंडल ने बेगार विरोधी आंदोलन चलाया था और परजा मंडल को बाद में अविहिद घोसित कर दिया गया था उसके बाद में कोटा परजा मंडल के स्ताफना सन 1949 में की संस्तापक ते पंडित नेनुराम सर्मा वे अभिन हरी पर्थम अधिवेशन हुआ था कोटा परजा मंडल का मांगलोल 12 में भारत छोडो आंदोलन में सक्रिय भूमी का निभाई थी कोटा परजा मंडल ने बूंदी परजा मंडल इस्तापना हुई सन 1931 में संस्तापक थे नित्यानंद कांतिलाल वे रिसी दत्मेह था यह परमूख संस्तापक थे बूंदी परजा मंडल से इस्तापना हुई थी 1931 में चलते हैं नेक्स्ट कोश्चिन की दरब कोश्चिन नमबर 9 जेपूर परजामंडल का गठन किसकी अद्यक्षता में हुआ था इंपोर्टन कुश्चिन है तो राइट आंसर होगा उप्सन डी करपूर चंदर पाटनी जेपूर परजामंडल इस्थापना हुई थी 1931 में अद्यक्षते करपूर चंदर पाटनी जेपूर परजामंडल का पुनर गठन हुआ था 1936 में जमना लाल बजाज के सयोग से पुनर गठन के बाद अद्यक्ष बनाए गे थे परतमद्यक चिरंजी लाल मिस्रा जेंटल मेल एग्रिमेंट सन 1942 में हुआ था जो जेपूर परजामंडल का परमुक एग्रिमेंट था जिसमें जेपूर सरकार से सर परदान मंतरी मिर्जा इसमाईल हुए हेरालाल सास्त्री के मद्धे एक सयोग हुआ जिसे जेंटल मेन एग्रिमेंट कहा जाता है क्वेश्चिन नमर 10 तोल आंदोलंगा संबंध किस परजामंडल से है तो राइट आंसर होगा उप्शन सी मारवाड परजामंडल से मारवाड परजामंडल जिसकी स्ताफना सन 1934 में की गई थी संस्तापकते भवरलाल सराफा वे अचलेशवर परसाद वे अत्मल जेन ये परमुक संस्तापकते मारवाड परजामंडल के मारवाड हितकारनी सभा, मारवाड सेवा संग, मारवाड यूध लिग इत्यादी संस्ताओं का संबंद मारवाड परजामंडल से ही है चडडावल किसान अंदोलन डाबडा कांड इत्यादी परजा मंडल की पर्मू गटनाई थी मारवाड परजा मंडल का विस्तार पूरोग वर्णन हमने मारवाड परजा मंडलों से सम्मन्दित वीडियो में किया गया है आप मारवाड परजामंडल से अलग से टोपिक बना कर एक वीडियो यूटूब पर अपलोड है आप वहाँ जाकर मारवाड परजामंडल से सम्मन दित पर्मु घटनाओं वो संस्ताओं के बारे में जानकारी ले सकते है Q11. बीकनेर परजामंडल के इस्तापना किस वर्स की गई थी? तो राइट आंजर होगा Option C सन 1936 में बीकनेर परजामंडल इस्तापना हुई 1936 में संस्तापक्ते मंगा राववेद जिसके अध्यक्षते जबकि सदे से थे लच्मन दाश डांगी 1937 में गठन कलकत्ता में लच्मी देवी आचारे की अध्यक्षता में किया गया था बीकनेर परजामंडल का मेवाड परजामंडल इस्तापना 24 अपरेल 1938 को की गई थी संस्तापक्ते बलवंत राय महता जिसके अध्यक्ष बनाएगे भूरे लाल बैया उपाद्यक्ष थे मेवाड परजामंडल के और मानिक के लाल सर्मा महमंत्री थे मेवाड परजामंडल के मेवाड का काला पानी सराडा नामा किले को कहा जाता है जो रायस्थान के उधेपूर में इस्तित है जी हाँ दोस्तों कैसा लागा आपको इस सेशन हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं वीडियो आपको पसंद आई होते हैं वीडियो को लाइक और सिर जरूर करें